इस वीडियो के दौरा मैं आपको बताऊँगा कि किस पगार से हम हमारे घर में जितने भी रूम्स होते हैं उनमें इन्वर्टर का वाइलिंग किस पगार से करेंगे वो भी केवल एक इन्वर्टर का उप्योग करते हुए दोस्तों यहां पे आप एक छोटा सा लेयाओ देख उसमें एक MCV, एक RCCV और कुछ सिंगल पोल के MCV होते हैं दोस्तों यह जो हमारे सिंगल पोल के MCV हैं इनका उपयोग हम हर एक रूम को पाव सप्लाई देने के लिए करते हैं अब यह जो हमारे सप्लाई होता है उसको डिस्टुट करने के लिए यहां पर हम एक न्यूटल का इस्तंवाल करेंगे तो यहां पर हम दो-दो बल्ब का भी connect कर देते हैं अब यह जो हमारा 去 weiß room है इस去 पर में केवल एक bulb का connection करना है तो यह जो हमारा valve है इस को childee और ban का नेख लिए यहां पर हम एक switch का एस्तमाल करएंगे इसी switch के इमेटर का power supply, तो किस पकार से हम connection करेंगे दोस्तों देख लिजिए दोस्तों इस वीडियो को आप last तक देखिएगा, यदि आपको ये वीडियो पस्ता आये तो प्लीस इस वीडियो पर like जरूर कर दीजिएगा अब यहां से इसको भी को इंगर सप्लाइब अब यह जो हमारा एंप सिबींक करेंगे और इसके और absolute करेंगे और इसको आऩ की ऐसाद लूब करेंगे अशीव मगा इंशीको इंग्रास अपवर सपलाई को भी खड़ देंगे तो यह से हमारा आरकु सिबी था इसको यानि कि यह वाली इस टर्मिनल से एक वार को कनेक्ट करना है और इसको ले जाके हमें इस बस बार के सार कनेक्ट कर देंगे यहां पर हमने रेक्टरी के द्लाओ को बैटरी के द्वारा रेख़ियें। यहां पर रेक्टरी के द्वार के सार कनेक्ट कर देंगे तो इसके लिए हम क्या करेंगे यहां से एक वार को कनेक्शन को एक्स्प्रेंड नहीं किया हूँ मुझे उमीद है कि आपको प्लक्टोब का कनेक्शन आता ही होगा ठीके चलिए आगे बरते हैं दोस्तों रहिए यह जो हमारा इंवर्टर था इसको हमने इंकमिग प्लक्टोब का इससने में दोस्तों एक नगया यहां कि यह वाली इस पीन यहानि यह जो इन्वारट वालीde कर जेगे तो यह जोए मटन से में कर देंगे तो यह सब्कार नहीं कर देंगे से पहले कि म्मार्व सब्क्राइब्ल्ट करना है इ sis को और सक्वारच कर दाती है तो यह 2 ging जो में दो Elis इसको हमें normal power supply के दोरा चलारा है, तो दोस्तों चलिए, तो कैसे वारीइंग करेंगे, देख लिजए, तो देखें दोस्तों, यह जो हमारा room no.1 है, इसमें हमें incoming power supply देना है main वाली तो दोस्तों यह जो हमारा MCV है इस MCV के outgoing terminalis equal to connect करेंगे और इसको लिजा कि switch के साथ connect कर देंगे दोस्तों यह जो हमारा switch है इसका इस बल्ब को glow कराने के लिए करेंगे तो इसके लिए क्या करते हैं कि हमारा switch है इसको incoming power supply हम यहां से connect कर देंगे तो दोस्तों यहां पर देख सकते हो कि यह जो हमारा bulb है और यह जो socket है उसको हमने normal power supply के द्वारा connection कर दिए है इसी परकार से हम room number two में connection करेंगे तो कैसे करेंगे देख लिए यह जो हमारा दूसरा mcb है इस mcb से एक वार को connect करेंगे और इसको लिए के साथ connect कर देंगे तो हम क्या करेंगे यहां से एक बार को connect करके इस socket को incoming power supply दे देंगे इसी प्रकार से यह जो हमारा run number three है इसको हम connection करेंगे तो इसके लिए हम क्या करते है यहां से एक बार को connect किये और इसको लिजाके हमारा को ड़र था इसमें भी हमने इस स्वीच बोर लका इस्तेवाल किये अब इस देखे इस स्वीच वोर्ड में हमें में पावर सप्लाई का connection करना है तो हम क्या करेंगे इस स्वीच बोर को incoming power supply दे देगे हमने इस स्वीच को incoming power supply दिये तो इस लोगरभ खोने करेंगे तो इस सुटूн से वाघर करेंगे और इस बाल को इंक्न पोर सप्लाई दे देंगे आब यह जो दूसरा स्वीच है इस स्वीच का उप्योग हम इस सुकेट के लिए करेंगे तो क्या क्रेंगे इसके लिए यहां से वाईल को लूब करके देंगे अब इसका आपक में पावर सप्लाई थी उसका चौनेक्शन कम्प्लीट हो गया है ठीक है दोस्तों अब यह कि जो हमारा switchboard है है, इस switchboard में हमें inverter का connection में हमी करना है, तो इसके हम्हारा MCB है , याना कि MCB का उपयोग हमने inverter के लिए थे उसके और्गोईन terminal से एक वायल को connect करेंगे और इसको लिए जागे, इस switchboard के सार connection कर देंगे, हमने था इसको इंकर्बिंग्विल्व परके इंवर्टर करना है तो हम क्या करेंगे कि इस वाइल को रूप करेंगे करेंगे यहाँ से वॅंटल सपलय थाके वॉत करेंगे तो यहां से घ्मण को लूप करेंगे और इस हृटकॉर में पारस्प्लेखे Vital युण यह जो हमारा regulator है इसके और गोई टर्मनल से एक वार को कनेक करेंगे और इसको लिजाके हमारा जो फैन है उसको incoming power supply दे देंगे तिक है अब यह जो दूसरा switch है इसके द्वारा हम इस bulb को कंट्रोल करेंगे तो इस switch को हम incoming power supply यहां से लूप करके देंगे और इसका जो outgoing terminal वहां स एक वार को कनेक करके इस bulb को incoming power supply दे देंगे ठीक दोस्तों तो यहां पर हमारा room number 3 का connection करना है अब हमें room number 2 का connection करना है अब यह जो हमारा room number 2 है इसको inverter की तरह power supply देने के लिए यहां से एक बार को loop करेंगे और इसको लिजाके किसी भी switch के साथ connect कर देंगे ठीक है दोस्तों यह जो हमारा switch है इसको उपयोग हम इस fan के लिए करेंगे ठीक है तो इसका connection भी कर देते हैं same to same connection करेंगे तो यहां पर मैं explaining करता हूँ simply connection कर देता हूँ ठीक है दोस्तों यह जो हमारा corridor है इस corridor में हमने switchboard इस्तेमाल के थे इसमें भी inverter का power supply देना है तो हम क्या करेंगे यहां से को लूप करके लेकर जाएंगे और यह जो हमारा switch था उसको incoming power supply दे देंगे अब इसका जो आर्गोइन terminal है वहां से कवार को करने करके इस बल्ब को face supply दे देंगे ठीक है दोस्तों तो यहां पे हमारा जो face supply था इन्वेन पार वाली और inverter वाली उसका connection complete हो गया है दोस्तों अब हर एक mcb के दोरा outgoing power supply लेकर जाएंगे हर एक रूम के लिए दोस्तों यदि आप इस वीडियो का पीडिया फाइल डाउनट करना चाहते हैं तो उसका link में आपको community tab में दे दूँगा इस वीडियो का पीडिया फाइल कर सकते हैं दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल का म पड़ेगा वह चार्जिस के वर मुझे support करने के लिए दोस्तों चैडिये आगे बरते हैं देखे दोस्तों अब हमें यहां पे निटा सप्लाइग का connection करना है तो निटा सप्लाइग करने के लिए हम इस बस बार का उप्योग करेंगे दोस्तों यह जो हमारा नूम नुम्र इसमे हम सबसे पहले निटा सप्लाइग का connection कर देतें दोस्तों यह हमारा नुमर नूमर इसमें भी हमें neutral supply का correction करना है तो note roll का कनेक्षिन करने लिए यहाँ से क्वार को connect करके लिए झाए और यहां से एक वार निट्र सप्लाइ के दनेकर और यह जो हमारा फैन हम करनेकर कर दे नाए तो di लेके जाएंगे और इस रूम में जो न्यूटर सप्लाई को करेक्शन करना है वहां पर लिजाकर करेक्शन कर देंगे ठीक है तो हमने सबसे पहले इस फेन को न्यूटर सप्लाई दे दिए हैं अब हमें इस बल्ब को न्यूटर सप्लाई दे देंगे दोस्तों यहां पर एक नोटिस कर सकते हो, कि यह जो हमारा बल्ब था, उसको हमने inverter के दोरा connection किये है, और यह जो हमारा बल्ब है, उसको हमने manpower supply के दोरा connection किये है, ठीक है, और दोनों को हमने same to same neutral supply दिये, ठीक है, यहाँ पर हम same to same neutral supply इस दी दिये, क्योंकि हमारा जो neutral supply है, वो coma नहीं होता है, तो हम यहां पर inverter के दोरा न्यूटर सप्लाई देने की अलग सी जोट नहीं होती है हम manpower supply वाली न्यूटर सप्लाई को इस्तेबाल कर सकते हैं अब देखिए दोस्तों यह जो हमारा socket है इस socket में भी हमें बलग करनेक्शन तो यहां पर हमारा फेश सप्लाई और न्यूटर सप्लाई का कनेक्शन अब हमें अर्भी醒 का होता है। दोस्तों एक चीज़ हमें से याद रखिएगा जो हमारा switchboard होती है उसमें जो motor pin होती है उस pin में अर्थिंग का connection करना आता है तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हो यह जो हमारा motor pin है उस pin में अर्थिंग का connection करना है अब हमें इस socket में अर्थिंग का connection करना है तो इसके आपको इस वीडियो पे किसी परगार का डाउट है तो आप comment box में comment करके पूछ सकते हैं I hope कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों ये आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्रिस इस वीडियो पे like जरूर कर दीजेगा और आपके friends के साथ इस वीडियो को सेर करना ना बुलिएगा इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद